नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा तीन के विषय गणित के अध्याय छः गुना भाग दो के भाग दो पर आज बात करेंगे, जिसके सीखने के प्रतिफल है एम तीन सौ छः भाग के तथ्यों को बराबर समूह में बांटने और बारंबार घटाने की प्रक्रिया के रूप में समझते हैं। बच्चों, आपको याद होगा कि पिछले अध्याय में हमने गुना के कुछ सवाल पे, जिसमें हम लोग दो अंकों वाली संख्या के हासिल वाला गुना पर बात किए थे। अब आज हम देखते हैं कि तीन अंकों वाली जो संख्या है उसका गुना हम किस प्रकार करेंगे। तो आपको दिख रहा है यहाँ पर कि 241 का गुना दो से करना है। तो 241 का गुना हम दो से करेंगे तो हम देखते हैं यहाँ पर तीन चरण में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे कि पहला, पहले चरण में क्या हो रहा है। तो आप देखेंगे कि दो का गुना हम करेंगे, दो से गुना करेंगे, 241 का गुना हम दो से करेंगे। तो हम दो का पहाड़ा पढ़ेंगे यहाँ पर। तो दो का पहाड़ा पर हम कितने बार पढ़ेंगे? पहले आपके इकाई में क्या है, एक है, तो हम एक बार पढ़ेंगे, दो एकम दो, तो हमको क्या प्राप्त हुआ, दो प्राप्त हुआ। तो दो को हम इकाई संख्या के नीचे में लिख देंगे। फिर हम दो का गुना दहाई वाली जो संख्या है यानी चार दहाई से हम गुना करेंगे। तो दो का गुना हम जब चार से करेंगे तो हमको क्या प्राप्त होगा, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौ आठ। तो हमको क्या मिला, आठ। तो आठ को हम दहाई वाली जो संख्या है उसके नीचे में लिख देंगे। अब हम तीसरे चरण में देखते हैं कि वो किस प्रकार होगा। तो दो का गुना हम जो सैकड़े वाली जो संख्या है दो से करेंगे। तो दो का गुना हम सैकड़े वाली संख्या दो से करेंगे, माने दो सैकड़ा से गुना करेंगे। तो दो का पहाड़ा हम पढ़ेंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार। तो हमको चार सैकड़े प्राप्त हुए, तो जिसको हम सैकड़े वाली संख्या के नीचे में लिख देंगे। तो इस प्रकार हम तीन चरण में देखें कि हम गुना को किस प्रकार इकाई, दहाई, फिर सैकड़ा से करते चलेंगे। तो इस प्रकार हमको 241 को हम गुना यदि दो से करते हैं तो हमको क्या प्राप्त हुआ, चार सौ बयासी। आप इससे संबंधित कुछ सवाल पेज नंबर 80 आपके पुस्तक में दिया हुआ है, जिसको आप लोग हल करके देखेंगे। अब हम देखते हैं कि 10 एवं 100 से गुना हम किस प्रकार करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 10 का गुना हम कोई यदि संख्या से करते हैं या कोई संख्या का गुना हम 10 से करते हैं तो दोनों का जो उत्तर है हमको एक जैसा प्राप्त होता है। जैसे आप देख रहे हैं कि 10 का गुना यदि हम 5 से कर रहे हैं तो 5 का पहाड़ा हम पढ़ेंगे पाँच शून्य शून्य, और जब दहाई से करेंगे तो पाँच एकम पाँच। तो इस प्रकार हमको यहाँ पर 50 प्राप्त हो रहा है। उसी को यदि हम पाँच गुना दस करें तो वहाँ पर हम दस का पहाड़ा पढ़ेंगे तो दस एकम दस, दस दूनी बीस, दस तिया तीस, दस चौक चालीस, दस पंचे पचास। तो हमको क्या प्राप्त हुआ, पचास प्राप्त हुआ। तो इसी प्रकार के सवाल आपको यहाँ पर दिख रहा है, दस गुना सात, दो गुना दस, इसको आप करके देखेंगे फिर आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा जो संख्या है।
अब हम बात करते हैं उसी में सौ के ऊपर। तो सौ में भी जैसे हम दस में किए थे उसी प्रकार हम सौ से भी गुना कर सकते हैं। किसी संख्या को यदि हम सौ से गुना करें या सौ का गुना किसी संख्या से करें तो हमको वो जो उत्तर है वो दोनों का बराबर हमको एक समान प्राप्त होगा। आइए अब हम तीन अंकों वाली संख्या का हासिल वाला गुना सवाल देखेंगे। इसके पहले हम लोग तीन अंकों की गुना जो सवाल उस पर बात किए थे। अब हम देखते हैं कि यदि उसमें हासिल आता है तो उसको किस प्रकार से हम करेंगे। तो यहाँ पर भी हम इसको तीन चरण में समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हम 136 का गुना सात से कर रहे हैं, जिसमें कि छः इकाई है और जो तीन है वो दहाई है और सैकड़े में क्या है एक, जिसको कि हम सात से गुना करेंगे। तो सबसे पहले हम किसको गुना करेंगे, इकाई संख्या को। तो सात का गुना हम पहले करेंगे छः से। तो सात का पहाड़ा आप छः बार पढ़ेंगे, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौका अट्ठाईस, सात पंचे पैंतीस, सात छः का बयालीस। तो हमको क्या प्राप्त हुआ, बयालीस। तो बयालीस में जो इकाई संख्या है उसको हम इकाई संख्या के नीचे में लिख देंगे और जो चार जो दहाई हमको प्राप्त हुआ है, चार दहाइयाँ जो है उसको हम क्या करेंगे, आप दूसरे चरण में देख सकते हैं कि चार को हम दहाई संख्या के ऊपर लिखेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे अगले चरण में, फिर सात का गुना आप करेंगे तीन के साथ, तो क्या मिलेगा हमको, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस। अब हमको जो हासिल जो प्राप्त हुआ था दहाई संख्या के ऊपर में, उसको जो हम लिखे थे उसको क्या करेंगे, यहाँ पर हम जोड़ देंगे। क्यों जोड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम दहाई से गुना किए थे और दहाई में ही हमको हासिल प्राप्त हुआ था। तो यहाँ पर हम जोड़ते हैं तो हमको 21 में चार को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा हमको, 25। तो हमको 25 मिला है, तो 5 क्या हमारी दहाइयाँ हैं और दो क्या है, सैकड़े हैं, इसलिए हम 5 को दहाई के नीचे लिखेंगे और दो को क्या करेंगे, सैकड़े वाले स्थान के ऊपर में लिख देंगे। अब हम तीसरे चरण में चलते हैं। इसमें क्या हो रहा है, अब हम सात का गुना करेंगे सैकड़े वाली एक के साथ। तो सात का गुना हम एक से करते हैं तो हमको क्या प्राप्त होगा, सात एकम सात। अब हम देखते हैं कि हमको जो सैकड़े पे दो प्राप्त हुआ था, दो सैकड़े हासिल के रूप में, उसको यहाँ पर हम जोड़ देंगे। तो सात को दो से जोड़े तो क्या हुआ, सात और दो नौ। तो हमको नौ सैकड़े प्राप्त हुए हैं, उसको हम सैकड़े वाले जो संख्या उसके नीचे में लिख देंगे। इस प्रकार हमको 136 को हम यदि सात से गुना किए हैं यहाँ पर तो हमको प्राप्त हुआ नौ सौ बावन। तो बच्चों, आपके पुस्तक में पेज क्रमांक बयासी में इससे संबंधित कुछ सवाल है तीन अंकों वाली, जिसको आप लोग घर में करके देखेंगे। आइए अब हम एक संख्या खेल देखते हैं। बच्चों, आपको कोई भी एक अंक सोचना है, जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पर छः अंक, जैसे मान लो आपने छः अंक सोच लिया है। अब इसको दुगुना करना है, मतलब कि आपको इसको दो से गुना करना है। तो दो से गुना किए तो कितना प्राप्त हुआ, छः दूनी बारह। अब आप क्या करेंगे, इसमें आप फिर पाँच से गुना करेंगे। कितने से गुना करेंगे, पाँच से। तो आपको क्या प्राप्त होगा, बारह पंचे साठ। अब अंत में हम क्या करेंगे, जो हमको साठ जो प्राप्त हुआ है उसमें हम दस का भाग देंगे। कितने का भाग देंगे, दस का। तो हम यदि दस से भाग देते हैं तो हमको क्या प्राप्त होगा, दस छक्का साठ, मतलब हमको छः प्राप्त हुआ। तो आप देख सक रहे हैं, देख पा रहे हैं यहाँ पर कि हम जो संख्या सोचे थे शुरुआत में छः सोचे थे, तो हम ये जो संक्रियाएं अभी हम किए उसके बाद हमको अंत में फिर से एक संख्या प्राप्त हुआ, वो है छः। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमने जो संख्या सोची थी वो हमको फिर से पुनः वो प्राप्त हो गई। आप इसको कोई भी संख्या लेके आप इसको कर सकते हैं। ये आप अपने घर में अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार में, अपने भाई बहन के साथ करके देखिएगा। आइए बच्चों, अब हम भाग पर बात करते हैं कि भाग किस प्रकार से हम करेंगे। तो आपने पिछले अध्याय में भाग को किस प्रकार देखा था, बांटने के ऊपर आपने बांटने का तरीका उसमें सीखा था। तो आइए हम यहाँ पर एक सवाल देखते हैं। यदि हमको 35 चीज़ें हैं हमारे पास, उसको पाँच लोगों में बराबर बराबर बांटना है, तो हम उसको 35 भागित पाँच लिख सकते हैं। अब यहाँ पर 35 भागित पाँच जो है उसमें हम देखते हैं कि उसको हम किस प्रकार बांटेंगे। तो आप जो 35 जो देख रहे हैं जिसको हमको बांटना है उसको हम दूसरे शब्दों में भाज्य बोलते हैं। और जितने बराबर भागों में बांटना है, हम कितने बराबर भागों में बांटेंगे, पाँच पाँच के, तो उसको हम यहाँ पर बोलेंगे भाजक। भाजक यानी जो बांटना है जितने बराबर भागों में, उसको हम बोलेंगे भाजक। अब चलिए हम बांट के देखते हैं। तो हम जो भाजक है उसका हम पहाड़ा पढ़ेंगे। हमारा भाजक है पाँच, तो उसका आइए पहाड़ा पढ़ते हैं। पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच एम पच्चीस, पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस। तो हमको ये हमारा जो पैंतीस है वो पूरे बराबर भागों में बढ़ गया। कितने बराबर भागों में बटा, सात। तो ये जो सात हमको जो प्राप्त हुआ वो है हमारा भागफल। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पैंतीस को हम सात बराबर भागों में बांटे।
आइए आगे हम इससे संबंधित कुछ सवाल है आपके पुस्तक में पेज क्रमांक चौरासी में, उसको आप यहाँ पर हल करके देखेंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि कौन सी संख्या भाज्य है, कौन सी संख्या भाजक है और कौन सी संख्या भागफल है। तो इस पर आपको इस सवाल को हल करके देखना है। आइए देखो और समझो। तो पहाड़ों की सहायता से भाग देने का जो तरीका तुमने जो सीखा है, क्या तुम इस तरीके से भाग देने के सभी सवाल हल कर सकते हो? तो आओ हम चौरासी भागित सात को हल करके देखते हैं। इसके पहले हम सवाल में पहाड़ा पढ़ के भाग देने की कोशिश किए थे, जिसमें हमको जो भाग देने के पर पूरा संख्या हमको प्राप्त हुआ था पहाड़ा में। और यहाँ पर हम देखते हैं कि क्या होता है। तो हमको चौरासी को सात से भाग देना है, तो हम किसका पहाड़ा पढ़ेंगे? सात का पहाड़ा पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ के देखते हैं। सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंचे पैंतीस, सात छक्का बयालीस, सती सत्ती उनचास, सात अट्ठे छप्पन, सात नियम तिरसठ, सात दहम सत्तर। तो अरे ये तो हमारा दस में जब आया सात दहम सत्तर हो रहा है, हमको चौरासी को भाग देना है, तो क्या करेंगे? तो इस समस्या का समाधान यह है कि हमने तिलियों पर काम किया था, उसी तिलियों की मदद से हम इस भाग सवाल को भी समझते हैं। आइए देखते हैं कैसे किस प्रकार होता है। सात का पहाड़ा यहाँ पर पढ़ेंगे, सात एकम सात। कहने का मतलब यह है कि हम पहले दहाई संख्या को भाग दे रहे हैं, तो हमारा जो तिलियों का जो बंडल है एक एक में एक दहाई है, तो हमको सात दहाई यहाँ पर लेना है। तो हम देख रहे हैं कि हमको कितनी बंडल लेने हैं तिलियों की, सात बंडल। तो इस प्रकार हमको सात जो बंडल है तिलिये की वो हम यहाँ पर बांट चुके हैं। अब हमारे पास क्या बच गया, एक बंडल और चार खुली तिलियाँ, जिसको कि हमको बांटना है। अब हम देखते हैं इसमें कि इसको बांटने पर क्या हुआ कि सात एकम सात किए और हमको जो आठ जो दहाइयाँ हैं उसमें से सात दहाइयों को घटाएंगे तो हमको एक दहाई प्राप्त होगा। और हमारे पास चार खुली तिलियां हैं, जो चार इकाई आप देख रहे हैं ना चौरासी में, वो चार खुली तिलियां हैं और एक जो घटाने पर आया वो है एक तिलियों का एक बंडल। तो कुल मिला के हम उसको यदि हम खुले रूप में देखें तो हमको चौदह खुली तिलियां मिलती है। अब हम चौदह खुली तिलियों को बांटेंगे, तो हमको चौदह खुली तिलियों के लिए हम फिर सात से हम भाग देंगे, तो क्या होगा, सात एकम सात, सात दूनी चौदह। तो हमको पूर्णतः जो है चौदह तिलियों का हम यहाँ पर भाग दिए। तो हम चौदह तिलियों को बराबर बराबर भागों में यदि बांटे, सात बराबर भागों में दो दो तिलियों को, तो हमको यहाँ पर क्या प्राप्त हुआ, बारह। तो भागफल हमको यहाँ पर चौरासी को हम सात से भाग दिए तो हमको बारह प्राप्त हुआ। तो यहाँ पर आप देखें कि हम किस प्रकार तिलियों को बांटे हैं और उसको हम भाग के रूप में कैसे हम यहाँ पर उसको उसको उपयोग कर सकते हैं, ये भी हमने यहाँ पर समझा। बच्चों, अब आपको यहाँ पर पेज क्रमांक छियासी में कुछ सवाल दिए गए हैं जिसको आपको हल करना है और साथ ही आपको भाज्य, भाजक और भागफल ये भी बताना है। हाँ तो बच्चों, आज हमने गुना के तीन अंकों वाले जो संख्या है उस पर अपनी समझ बनाई, साथ ही भाग के हम कुछ सवाल देखे जिसमें कि हमने माचिस की तिलियों के ऊपर भी हमने कार्य करके देखा और किस प्रकार वो भाग में हम उसका उपयोग कर सकते हैं ये भी जाने। आगे के हम भाग में भाग के कुछ और सवाल के बारे में हम जानेंगे। धन्यवाद।